दोस्तो आज का वीडियो में अपना इंग्लिश के लिए देखो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो पुरे साल भरना 12 के लिए पढ़ाई नहीं किया हैं और उनलों को नहीं सिर्फ पास होना यह अम ना ऐसा कुछ बतातो सर की सिर्फ हम लोग यह यह पढ़ लें और पास हो जा है ठीक है कुछ specific area को segment है ना यह सब चीजे बतातो तो पास होता है तो आज का वीडियो जो simply है ना मैं Hindi और English के लिए बताने वाला हूं जिसमें जो मेरा basic constituent रहने वाला है वो English के लिए बताऊंगा और Hindi के लिए same to same आपको वही apply करना है उसके लिए मैं समझाओंगा नहीं ठीक है तो कि आप देखोगे तो Hindi और English में basically marks distribution जो रहता है ना वो similar रहता है तो marks distribution simple है आपके 100 marks का distribution जैसे कि आप देख पा रहोगे screen में देखो 80 marks का आपक 20 marks हो जाता है और 80 marks जो रहने वाला आपको written paper जो आप अटेंड करके आओगे paper में वो आपका 80 marks का रहने वाला है तो ऐसे ही आपका Hindi में भी रहेगा 10 marks का आपका रहेगा Waiwa project और 10 number करेगा Waiwa 10 number करेगा project हो जाएगा 20 number और 80 marks का written paper ठीक है तो इसमें हम लोग basically बात करने वाल तो written paper का आपका passing marks का रहने वाला है 28 से 30 number के उपर आपको लाना है तो आप pass हो गए है ना सिर्फ passing marks वालों के लिए बता रहा हो ना अच्छे marks कैसे लाना वो अगले वीडियो में बताएंगे अभी सिर्फ passing marks वालों को देखो आपका reading section basically contribute करने वाला है 20 marks writing section जो रहने वाला वो रहता है 18 marks का और literature यानि कि जो आपकी दो books आपको provide करी गई है school के दवारा cbsc के दवारा एक होती आपकी reader दूसरी होती आपकी supplementary book दोनों book का मिला करके होता है आपका 40 marks ऐसे हिंदी में भी same to same रहता है आपका 22 marks का आपका reading skill 18 number का आपका writing skill और बागी जो 40 number है वो literature से आ books आएगा है ना तो यह आपके basic constituents रहने वाले हैं किसे 80 marks आपका divide होगा तो जो basic number है जैसे 28 number 30 number जिसको cross करना है उसके लिए सबसे असान जो अभी से उत्ता गेम करने का area है वो होता है writing section क्योंकि writing section एक ऐसा segment है जिसमें आपको कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं है ऐसा कुछ particular जगा नहीं इसको आप अराम से एक दिम के अंदर की पूरे 18 marks गेम कर सकते हो वैसे तो यह literature subject है तो कुछ ना कुछ आपके marks deduct होंगे ही होंगे लेकिन इस 18 number में से आप 15 number minimum आप गेम कर सकते हो अगर आप अच्छी तरीके से पढ़के जाओगे तो अब बाती आती कौ कौन से चीज़े आपके 18 number में constitute करते हैं तो 18 number में आपके 5 question आने वाले हैं कुछ question रहेंगे 4 number के कुछ रहेंगे 5 number के ठीक है उसमें 5 question कौन कौन से हैं एक रहेगा आपका notice writing दूसरा रहेगा आपका invitation तीसरा रहेगा आपका formal letter चौथा रहेगा informal letter और एक रहेगा article writing अब यह 18 marks कैसे आपको game करना है इसमें आपको format दिखाऊंगा format में कैसे आपको लिखना यह दिखा दूगा ठीक है साथ में आपको एक segment और बता सकता हूं है जब यह complete हो जाएगा तब में आपको बताऊंगा ठीक है जब इतना आप ले आओगे 15 marks उसके बाद यह बताऊंगा क्या क करना है सबसे पहले notice writing के तरह बढ़ते हैं यह पहला question है इसका हम लोग देखते है marks में कितने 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 नंबर का आते हैं यह paper sample paper cbsc के दोरह provide किया गया है जितनी भी information में आप लोग को दे रहा हूं यह अपने telegram group जो इंजिनियर से ट वर्क है इसमें 1500 से ज्यादा लोग जोड़े हुआ है उसमें आप जोईन हो सकते हैं जिसकी link में आपने description box में provide कर देता हूं ठीक है यह paper यह भी मैं उसमें डाल दूँआ अपलोड कर दूँआ तो वहां से आप देख सकते comfortably इस paper को आप देखोगे तो इसमें अपन writing section की तरह बढ़ते हैं तो writing section जो है वो यहा इसमें notice writing जो है चार नंबर का question है तो चार नंबर में कैसे marks distribution होता है सबसे पहले इसमें चार नंबर में से दो नंबर होता है वो हमारा format होता है और दो नंबर जो आप जो भी content उसके अंदर डाल रहे हो वो होता है तो format आप देख सकते हो ऐसा simple है और इसमें से एक नंबर ज जो भी आपकी school है जहां से पी हो तो लेटर में लिखा रहता है जैसे कि इस letter में जब आप देखोगे मतलब इस paper में जब आप देखोगे तो आपको दिख रहा होगा क्या लिखा हुआ है बाली high public school तो आपका जो इसमें यहां पर जो name of issuing agency है तो आप पर high public school आएगा बाली high high public school जैसे में डेली public school लगता हो उसमें आपको साथ में notice लिखा होना चाहिए फिर एक date फिर subject जो भी आपका subject है जैसे कि इस particular question में celebrating world environment day है फिर छोटी सी body body ज्यादा आपको बढ़ाना नहीं है मुश्किल से 50 से 60 word की body contribute करना फिर आपका date और जो भी आपकी designation है जैसे आप head boy ह आपको CCA captain हो discipline in charge हो sports captain हो जो भी आप designation world करते हो जो question में लिखा हुआ है वो आपको वहाँ पर लिखना है और जब आपको अपना नाम नहीं लिखना है यह दिमाग में हमेशा याद रखना वहाँ पर नाम जो आपको question में mention है जैसे कि इस particular question में अगर mention हुआ तो वही नाम तो यू की जगह आपको अपना नाम मेंशन करना है और उपर में देख सकते हो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है जैसे dedicated area for medical herbs इसमें भी यू लिखा हुआ है sorry रिचेल तीवारी इसमें रिचेल तीवारी साफ साफ मेंशन है तो आपको उसमें यू की जगह जह आपका नाम लि लिख करके आना सबसे पहला आपको host का नाम फूर जो भी institution है आप जहां पर भी जैसे मैं अपना college का नाम बताता हूँ BIT अभी हमारे हां Ojas organize हो रहा है तो मैं अब invitation बेज रहा हूँ जैसे CM को या फिर SP को हमारे शहर के तो उन लोगों को मैं क्या बता हूँगा host की जगह क् तो नाम फिर नेम फिर फिर से college का नाम फिर फिर इंस्टिउशन कहा पर रहा है तो यही हो रहा है फिर occasion क्या है जैसे Ojas ऑरा है तो occasion में Ojas date, time, venue date क्या रहने वाली जो उसमें date रहेगा वो लिख देना time जो mentioned है वो time लिखना venue जो है venue जो आपका जिसे मेरा occasion है वो college में होगा फिर chief guest जो भी रहने वाले जैसे CME chief guest थे तो chief guest नूनी का नाम लिख दीजेगा फिर contact details याने की basic contracts आपको basic ज्यादा पुरा बढ़ागी contract में लिखना एक xxx जैसे 5 visits लिखना सुरू के 98271 फिर xxxxx करके 5 visits और लिख देना नमबर लिखने की पूरी आउशकता नहीं है फिर आ इसमें भी दो नमबर आपकी बाडी तीसरा आता है फॉर्मल लेटर फॉर्मल लेटर 5 नमबर में आये गा इसमें भी दो नमबर की आपकी बाडी और एक नमबर का आपको रहने वाला है इसमें तो basically आप लिख रहा है spelling mistake भी देखा जाते हैं English के subject में और Hindi के subject में Hindi में मातर म अब करिएगा नंबर कड जाते हैं हिंदी-इंग्लिश में आपकी spelling मिस्टिक मत करिएगा नंबर कड जाते हैं इसलिए आपको format body यह सब maintain करके रखना है 5 marks का question आएगा gain करके जाहिएगा चौथा question आता है हमारा informal letter का यह भी 5 marks का question है informal letter दोस्तों आपको यहां पर आपको basic strict rules नहीं है किसी भी को letter लिखने का असानी से आपको soft language जो आपको language उस करना है वो आप लिख सकते हो basic इसमें सिफिता रहता है कि उपर आपको address लिखना है फिर date फिर DRBR करके जो भी आपको नाम लिखना है साथ में नीचे मैं आप lovingly लिख सकते हो paragraph के अंदर आप जो डालना चाहते हो वो आप डाल सकते हो कोई भी चिंता की बात महीं है क्योंकि यह informal letter है आगे बढ़ते हैं article writing के लिए तो article writing जो यह भी एक 5 number का question है बहुत ही important question है देखो दोस्तो जितने भी question में आपको बता रहा हुना writing section में इसमें कुछ word limit दिया होगा उस word limit को strictly आप obey करेंगे क्यों क्यों क्योंकि यह number जो है वो basically word limit के अनुसार ही दिये गए है पांच number का question है तो आपको 4 page नहीं भरना है उसमें उसमें particularly limit दिया होगा जैसे 120 words, 130 words, 90 words, 400 words वो word limit को आपको obey करना है चाहे आपको कुछ भी हो जाए ठीक है उस word limit के अंदर ही लिखो क्योंकि जादा लिखने से आपको जादा number नहीं मिलेगा और बलकि आपका उल्टा time pass होगा देखो, paper लिखते समय ना, starting से आपको point रखना अपने दिमाग में कि कैसे आपको अपनी speed को differential रखना यान कि constant speed को आपको maintain करके रखना आपकी writing speed को सुरू से तेज लिखेगा, ऐसा नहीं कि सुरू अराम से अच्छे से बना बना की लिख रहा हो आखरी में जाकर के page देख रहा है तो बहुत ज्यादा मैसी दिख रहा है आपको सुरू से एकदम constant speed और एक constant handwriting handwriting में लिखना है दिलों pass नहीं हो पा रहा है उनलों को तो majorly इस चीज में ध्यान रखना है क्योंकि आपको पस तीन गंटा time में और तीन गंटे time में आपको इतने को करना और साथ में दूसरे बज़ बताता हूँ कि यह तो छिर्प 18 marks का हुआ दूसरी चीजे में बताता हूँ देखो इतना तो हो गया अब साथ में जो आगे के 18 marks या 20 marks आपको गें करना है पास होने के लिए वो आपके आएंगे reading skill से क्योंकि आप literature portion तो पढ़ने सकते है time बहुत कम है literature portion के आपका आता है reading skill reading skill 22 number contribute करता है total है अब आपको 22 number को कैसे ला आदिया कैसे अटेंट करना है तो पांचो portion को चाती साथ लिख देना मुझ्खिल से एक घंटा लगेगा वो 18 marks का आपको लिखने में अब आपस बचे 2 गंटे 2 गंटे में आपको reading skill करना है literature करना है literature तो पढ़के नहीं हो reading skill कर सकते हो reading skill में आपके पास 3 या 2 paragraph आने वाले ह हो गया कित्ता 12 और 10 20 marks याने 2 question आगा है एक 12 marks का एक 10 marks का ठीक है अब इसमें देखो आपको particular paragraph दिया हुआ है paragraph के बाद 10 question 12 question फिर paragraph दिया 10 12 question अच्छे से 15-10 minute time दो paper शुदू होने से पहले मतलब जब भी bell रिख होता है उससे 10 minute पहले आपको paper दिया जाता है reading time दिया जाता है यह नहीं कि आप time pass कर रहा है एक तो पहले report आपने board जहां पर कि आपको center मिला है वहाँ पर बहुत जाओ time से उसके बाद फिर इस particular paragraph आपको अच्छे से read करना है और उसके बाद फिर इसके answer जो है तो आपको लिखना है दिमाग में सदय ज्याद रहो अब आप गल्थ के तो आपके teacher जो है number को deduct कर देंगे same यही Hindi वालों को भी है Hindi में भी जो unseen पैसे जाने वाला है आपका अनुच्छे दाता है अनुच्छे तिलेखन होता है वो सब को आपको ऐसी करना कद्यांच आएगा पद्यांच को आपको कैसे करना है same to same Hindi के language उठाके नहीं दिखना है जोईन हो सकते हैं साथ से comment करिए जो भी आपको important चीज लगता है एक बहुत important बात CBSE के जो 12th के बच्चे है उल्लों का mathematics का paper और जो CGBSE है अगर आप चैनल में बने रहोगे तो मैं आपको basically बता रहो बहुत अच्छा prediction देने वाला हूँ आपको CG board वाले जो बच्चे है mathematics के paper में 100 number में से 80 plus marks आप लोग को attain करवा के दूँगा सब्सक्राइब करो चैनल बने रहो वीडियो में तब तक के लिए जय ही जय भारत जय जय जवारत